हेलो स्टुड़न्स गुद मॉर्निंग ओल अपन EMI means electromagnetic induction हाँ चाप्टर स्टार्ट के लाए दिस सेकेंड लेक्चर अन दिस चाप्टर फर्स लेक्चर थुड़ा लांग असला मुलो मी तला टू पार्स मदे अपलोड के ले आयोब सगलयान नी दोनी पार्स व्योसिद बगीत ले नहीं तर तुमाला हाँ चाप्टर कही ही लक्षाते नार नहीं फर्स लेक्चर मदे अपन फार्डेज एक्स्प्रिमेंट स्टडी के लिए होते जा मदे लिए फार्डेज लॉख्वे पार्डेज चे टू लाज होते काय लाज होते सहंगा मंझे एखा द्या coil ला link असलेला magnetic flux जर change हला तर त्या coil मदे current तयार होतो हाँ first law होता and according to the second law of electromagnetic induction the magnitude of induced EMF in a coil त्या coil मदे induced हलेला EMF ची magnitude is equal to the rate of change of magnetic flux linked with that coil मंझे एखा द्या coil मदे जो EMF induced होतो तो EMF किती असतो मंझे त्याची magnitude किती असते है सांगीत ले that magnitude will be equal to rate of change of magnetic flux मंझे इस D5 by Dt असा अपन यला इता मैंशन के लेला है here D5 stands for change in magnetic flux याला अपन delta phi असा ही लेव शकतो है Dt हा time interval जला कि वा तो instantaneous time जला याला अपन delta T असा ही यूज करतो है या दोगांची में एक एक example सांगतो है तुमाला नंतर मंझे ते लक्षातील ओके इस इस सेकेंड लॉफ फारडेस सेकेंड लॉफ फारडेस सेकेंड लॉफ अफ इलेक्ट्रो मैंटिक इंडूक्शन जा मधे आप ते ला इंडूस हरेला EMF ची magnitude करते इतोव डिफाई चा मीनिंग काय है तर change in magnetic flux मंझे magnetic flux मधे जर change हाला तरच त्या कोईल मधे current induced होतो मंझे current तयार होतो मा flux कासा change करायचा फर्स लेक्चर मधे आपन याचे कही experiment study केला होते आठा होते तर experiment मधे काय संगेत लेला suppose this is our coil okay and this coil is placed like this suppose आको नहाँ फर्स डाइग्रह मधे रिप्रेजेंट केला cross चा मिनिंग काय? cross represents the magnetic field which is in inward direction okay आणि त्या magnetic field मधे मी अशी एक coil place केले okay now magnetic field lines are passing through this coil हाँ कोईल मधे मागनेटीक फिल चाहा लाइन्स काय होते पास होते या लास मनतो आपन magnetic flux मंजेज हाँ कोईल मधे मागनेटीक flux मंजे हाँ कोईल मधे जाना रा flux काय जाला? change हाला तरथ हाँ कोईल मधे current induced होतो असा फ्याडेज में संगीट ले मागनेटीक फिलक्स कासा चेंज करता यह उशकतो flux चाह फॉर्मिला काय है? magnetic flux phi b असा ही रिप्रेजेंट करतो अपनेला दिस फॉर्मिला उइल बी b bar dot a bar कि वह अपने अंचा प्रोडक्ट असा लितो b a cos theta फिर theta is the angle between direction of magnetic field and area vector है संगीट लेले अपनी था महा हा magnetic flux मंज़े या coil मदुन जानारा हा जो flux हा है या तो या coil मदुन जानारा magnetic flux हा किती different ways न चेंज करता यह उशकतो संगा करान यह चावर्ति जो numerical स्विचारतात है महीत पहिज आपनेला कि flux कसा चेंज हो शकतो आपने एक कच मेथड बगीत ले आपन कुंती मेथड बगीत ले होती तरह आपन बगीत ले मेथड अशा है सपोज ही आपली कोईल है ओके circular coil है हा अपला bar magnet है काई जला आपला बार मैगनेट नौर्थ पोल है साउथ पोल है लामियास प्लेस केला अपलाइड नौर्ढर इप्रोषेस मादे फ्लक्स कासा चेंज होते है तर मैगनेटीक फिल ची magnitude change हले आमोड, flux काय होतो है, change होतो है, but magnetic flux can be changed in different ways, magnetic flux ला change कसा करता यह हो शकता, यह ची कही में example सांगतो है, जे numerical साथी खुप important है, अता लक्षार क्या, इता first, first diagram मदे काय रिप्रेजेंट केला है, this is our magnetic field, which is in our direction, and this is our coil, कि वा लूप है एक, अता इता यह condition ला, magnetic field constant है, coil stationary है, उटला ही change ना है, याथ कही current नहीं है, आता काय केला है आपन, तरहा coil चा area change केला, मुठी coil है, मैं coil चेंज केला, coil लान केला, compress करूं, coil चा area काय केला, small केला, heat coil है, फक्त अता area काय जला है, कमी जला, area radius सला है, जर coil सा area reduce जला, मनजे, area change जला, and if the area changes, flux अलसू changes, मनजे जर जर क्वाइल सा तुम्ही एरिया चेंज केला तरही क्वाइल मोद उन पास होनारा फ्लक्स काया होतो है चेंज होतो है एंड एक्कॉर्डिन टो फैडेज लग चेंज इन मैगनेटीक इता ही सन्सौीलर क्वाइल आओ है मी यालादाच कहieuकिलन तरह रियरेंज केला बेंड केला आनि सर्क्यूलर score shape मादवी आनल। सर्क्यूलर क्वाइला कृष्या shape मदे कीला है, च्या स्कॉयेर शेप मदे तर ाड़ा चेंग था और याव चेंग लाए फर दोडी पेसे एड लेटाग दोर तर गयोषो नहीं सेचेंग दोनद से आगाड बसंद ग्लमकारा त्थि deeper सेखेण ही। था रसे जोड़ा लाटोront में पनद सेखेका था निल्सके और theta means what theta is the angle between direction of magnetic field and area vector तर अपली coil सपोज इथा आछे ओके अनि मा मी कोईल ला काई केला या rotate केला कोईल ला काई केला rotate केला कोईल ला जो rotate केला क्यों मा असा rotate केला कासा ही काईल ला rotate करा कोईल ला जो rotate केला तर हाँ एंगल जो हाई theta आपनेटीक फिल्ट चेंज केला जो आपनेटीक फिल्ट ला परता आवे निला या प्रोसेस मदेश हो दा मागनेटीक फिल्ट ची magnitude चेंज होते मझे 12 मागनेट क्लोज है तर मागनेटीक फिल्ट स्ट्रांग असना रहे बार मागनेट अवे अवे असल या कोईल पास हो न तर मागनेटीक फिल्ट ची भाल्यू कहा असना रहे वे कसना रहे जहीं इथर रिप्रेजेंट के लए या दोनी मदे काय चेंज है इई इनिशल कंडिशन फाइनल कंडिशन इनिशल ही magnitude कहाई के लिए आपने increase के लिए and if we increase the magnitude of magnetic field flux changes करम B change हले कि flux change होतो है and magnetic field जर change के लए तुम्ही increase के लए magnitude मदे तर यह coil मदे का इंडियूस होतो current मंज़े यह आशा different ways मदे हाँ coil मदे current तयार हो शकतो इंडियूस हो शकतो और यह सगला मदे एक क्वामन है काई क्वामन है तर काही ही के लए तरी change होतो है तो flux मंज़े area small large के ला shape change के ला coil रोटेट के ला कि मदे magnetic field ची magnitude increase के लिए decrease के लिए सगला प्रोसेस मदे change काई होतो flux आणि मग यह कुटला ही एका method नजरी flux चेंज आला तरी तया coil मदे emeep इंडियूस होतो कि महा current इंडियूस होतो ओके यह basic condition होती आची आणि हे जर मही तसेला प्लियाला तरच यह चा और ती जर numerical आले तर ते आप्लियाला solve करता है ताथ आथा यह मदे condition आपना से सहांगू शोकतो है कि flux initial flux final flux आथा final large मटला तर ओके second condition चाप्लक्स 5 तो आहे first condition चाप्लक्स 5 1 असेल then this 5 2-5 1 will be our delta 5 sorry इथा कायर चुकले होतो सांगा delta 5 change in flux upon change in time आथा यह मदे delta 5 चा मिनिंग लग्षा ताला 5 2-5 1 आणि मग B1 ही जी magnitude आहे ती B2 होई पर यह जोड़ा कही time interval होता मा इतला time T2 मना इतला time T1 मना then delta T will be written as T2 minus T1 this is our delta T आनि मा यहाँ दोन values जर मिलाला तर त्या coil मदे induce जलेला EMF ही अपलेला काय गरता है तो calculate करता है तो एक simple way आहे to calculate the induced EMF in any coil मा यह मदे कुटला ही मेथड न यहाँ कॉयल मदुन पास होना रा flux जो आहे तो change होता सेल यहाँ साथी संगीतले करन numerical मदे न की कासा flux change होतो है यह थोड़ा identify करता है यहला पाईजे करन flux change होना चामी different method आता संगीतले आहे यहाँ तली कुटली ही method दिले असेल आनकी थोड़ा वेगला type मदे दिले असेल तो यह identify करता हली पाईजे तर यह चा direction of induced current in a coil मंजे एका त्या coil सी link असलेला magnetic fluxor change हाला तर त्या coil मदे current induced होतो है आप यहला महीते पन त्या induced हलेला current चे direction कशे थे है आपन FADES law चा यूज करून संगुशकर नहीं मा अपन ही direction lens law चा यूज करून identify करू शकतो and that's why this lens law is very important in the study of electromagnetic induction okay I write here the statement of this lens law okay जा statement मदे आप लेला यूले induced हलेला current चे direction कशे अस्ते ही दिलेला ही था statement काई दिलेला ही बगा the direction of induced current in a coil मंजे हाँ coil मदे induced हलेला current चे direction अशी आहे की is such that the magnetic field produced by the induced current आता ही थोड़ा अनकी explain कराईचे आप लेला मैं आजी statement सांतू magnetic field produced by the induced current apposes the change in magnetic flux that induces the current statement वासलेलां तर काही ही लक्षा तेनार नाई में आधी संगतू दुमाला करन statement जो आहे थे त्या मदे बरच complications आहे त्या process है अनि मग आपन हा जो statement मजे lens law जो statement आहे यह statement पूर्ण अच्या लेक्षर मदे समझून गेना रहा होते करन या मदे बरचा गोश्टे आनके आप लेला आड़ करत जाईचे जा निमरीकल स्वाल करता ना ने नेक स्थेरी स्टडी करता ना है आप लेला यूजफूल आहे त्योगे नोँएर तो अंडर्स्टैंड ल ग्यलनोमिटर किनेक के य लाए जयुकि ग्यलनोमिटर एक्टॉली लुक्स राइक धिस ग्यलनोमिटर चै ची निलला असे तिए इनीशली मिड़भॉइंट ला इसे यह चाछ ZERO RIDING असे ता माँ करन पास के लागे निडल एकड़ दिफ्लेक्ट होईल चीनिक फिल आपेला रिप्रेजंट कराई चीन तकाई गरज नाई है नौँएर इफ विए इसपीडर इस कोईल देन सम अब दीनिक फिल लाइन पासे तू दिस कोईल या कोईल मदून काही नेटिक फिल चा लाइन काया होता है पासो था या कोईल मदून मागनेटिक फ्लक्स काही होता है पासो होता है बट इस मागनेटिक फ्लक्स इस कोंस्टन्ट हाँ फ्लक्स कोंस्टन्ट है चेंज होता नही अनि मागनेटिक फ्लक्स पासिंग फ्लक्स पासिंग फ्लक्स पासिंग फ्लक्स होता है या कोईल मदून काही होता ह आपले वहली हां करन्ट कासा इंडूस कराएं चांध इत्परिंची प्रोसेज फैरे जलोच मदे जाली अही काई करोतो आपन plaisir gonna Management के लो कि या क्या क्या होतों न अम cardboard क्या होतों अधिस उतो मुआ बढ़ो मुआ करता है पन मैंने对 ला ट्वर्ट कॉइल मुआ होतों करंग इंडिउस होता अथा अपन फिर्स कंडिशन ग्यों और इना इंधि फिर्स कंडिशन विभी इस बार मेगनेट तुर्फ कोय विद फैल सिटी फी बार मेंगेट लपन तुर्फ कोय काहे केला मुव केला अनि या अब्जर्वेशन ची होती लेंची या बगा कोई ला असा प्लेस केला and he moves this bar magnet towards coil then he observed that the current induced in the coil the current induced in the coil is in anti-clockwise direction या direction नासा करंट काय जला? induced जला मुझा है कोईल मदे आसा करंट काय जला? induced जला, anti-clockwise direction ना करंट काय जला? induced जला आणि मग या बार मैगनेट ला तो जला जला इकड़ा असा मुव करतु ता त्यावल चला असा अबजर कराय लागल कि इकड़ून या कोईल कड़ून या बार मैगनेट ला कोई तरी रिपेल करते? मन्जे फेन वे मुव दिस बार मैगनेट टूवर्स ती कोईल then this coil repels दी मागनेट की कोईल त्या मैगनेट ला जला जल एउँ दितना होती याक मैगनेट ला काय करत होती? रिपेल करत होती मन्जे या ता ही simple प्रोसेस अक्चुली अशिया है दिस अवर मैगनेट, दिस अवर कोईल, मैगनेट इस लाइक दिस and when we start moving this magnet, या मैगनेट ला आपन जावडियास मूव करायला start केला तया बिली या मैगनेट ला motion मदे आनला की कोईल मदे current induce होयला शुरुवात चली पन मैगनेट जासे आपन close आनू, तस अबजर कराला मिलाला की ही कोईल है मागनेट ला रिपेल करायला लागली, मन्जे मागनेट ता सहज पूड़ जात नहीं है ताहला अपली आला फोर से अपलाय करून पूड़ आना वा लागते लक्षाल मांजे ह्या क्वाइलन मैगनेटला काई केला रिपेल केला आता ही रिपलेशन का करता सेल क्वाइल मैगनेटला आता मैगनेट्स मैगनेट्सा कोंता पोले इथा नौर्थ पोले इकड़ा साउथ पोले मां ह्या मैगनेट्स चा नौर्थ पोलला रिपेल कोन करू शकत यह दुसरा एक नार्थ पोल पंच ला रिपल करू चक्तो पण इत नार्थ पोल पूल्ब ला रिपल करू chocol बार माल्दशं ऐसला पाएजिय जो तियाला काय करूल रिपला िावी यह रिपलाशंच मीनिंग जरकला अल्या यह लगे spell लग्षातीर आता ही रिपल्शन चे मीनिंग काई बगा फेन वी मूव दिस मागनेट तुवर्ड्स कोईल नौर्थ पॉल अब दिस मागनेट तुवर्ड्स कोईल धिकरंट इंडूस्ड इंदी कोईल इस इन एंटी क्लॉक्वाइज डायरिक्शन है कोईल मदे तैया रहला कर करिंद्ट करींग सार्कूलर कोईल इंडूसेस और ऊर प्रोदूसेस इंड कि प्लि already Metal current carrying circular coil काय त्यार करते है, सो तची magnetic field त्यार करते है माता इथा प्रोसेस मदे काय चले फेन वी मुव इस मागनेट current is induced in the coil मंजाता है हाँ कॉयल मदून current काय होतो है, flow होतो है आता current जर कॉयल मदून flow जाला आता फक्त योड़ा विचार करा this is our coil okay and when we move this magnet current is induced in this coil हाँ coil मद आसा anti-clockwise direction current काय जला है, induced हला है आता ही this is our current carrying circular coil एक काय जली ही current carrying काय जली circular coil जली आनि अपला महेते current carrying circular coil produces a magnetic field मंजाता ही coil स्वताची एक magnetic field तयार गरते त्या तुना था current पास होतो है आनि और स्टेट चा एक्सक्रिबन मोरूं तयान magnetic field ही तयार केली सपाई जे so this coil induces और produces a magnetic field आनि magnetic field induced केला मुला याची magnetic field ची direction coil चा center ला कश जासते सांगा if the current is in anti-clockwise direction then we can find the direction of magnetic field like this by using right hand thumb rule आपोजित युज कराईचा current चा direction नजर आपन curly fingers युज केला then thumb shows the direction of induced magnetic field याचा अरत है क्वाइल चा center ला magnetic field induced होते तयाची direction कशे outward आनि outward आपन dot न धाको तो so this current carrying circular coil is similar to a magnetic dipole how word आपलेला महितसनगर जेचे last topic मदे आपन भर्या चोड़ा ही मी ही term explain के लिल आहे मंजे काई तर एकादी current carrying coil ही बार magnet ला similar असते मंजे इसकाई तर या coil ला आता poles असता करने याचा magnetic field आहे magnetic field एकाद्या magnet ची चासते आणि magnet मतलेगे two poles आले मैं याचे poles काशे identify कुरतो आपन त्या साथी मी आसा ही सांगेत लेलो तुमाला कि current चा direction जे जो word तयार होतो है त्या अरुन ठरवा like this ओके आता इथा anti-clockwise current flow होतो है ना तर याचे आसा लक्षार ठेवाएच front phase जो हाए magnetic field चा direction काशे outward है मंजे magnetic field चा lines इकड़ा अचा बाहर हेता है है अपली coil जाली ओके आता या coil मदोन magnetic field चा lines काशे है बाहर हेता है outward है magnetic field चा lines outward बाहर कुटल्या पोल मदो हेतात संगा magnetic field lines comes out of the magnet from north pole मरुन इथा या coil चा हाँ जो front face आहे this face acts on north pole आणि पाटिमाक चा जो face या coil चा back face जो आहे this face acts as a south pole मंजे या current carrying circular coil ला pole साहे दा front side north pole back side south pole आणि मग हाँ एक अता magnetic dipoles तयार जाला यासा आर्थ याची पुडची बाज़ो हाँ कुनता pole तयार जाला है नौर्थ पोल आहे लक्षा अठिवा करन करन ची direction कशी होती anti clockwise आणि मंग हीच coil मी इथा हशी place के ले आता ही side पुडची side front side is similar to north pole so now this side is similar to north pole याचा आर्थ इथा या now let's see क्वाइल ची ही side जी आहे ती कुनता pole सार की सिमिलर आहे north pole बार मैनेट सा एकड़ो कुनता पूल है north pole आणि मंग या north pole क्वाइल ची ही जी side आहे जी north pole सार का act होते ती side क्वाइल या north pole काय करते रिपेल करते नौर्थ पूल ला काय करते मनुन यहाँ बार मैनेट इथा force of repulsion experience करतो मंजे बार मैनेट ला जावले आपन इकड़ास मूव करू त्या बीड़ी क्वाइल त्या हो तो and because of this anti-clockwise current this front face मुझे ही जी साइड आहिये मुझे the face of the coil towards the magnet acts as a north pole मुझे हाजो face है हाँ face कशा सर्का एक्ठ हो तो north pole सर्का and this north pole repels the bar magnet लश्या ताल आणि इमाग हे कशा ओरूं ठरूल direction जी आहिती करंची anti-clockwise का हे आता कशा ओरूं संगीत त्यान जी एक्स्प्रिमेंटल observations ओरूं संगीतल मंझे काय तर त्यान एक्स्प्रिमेंट करता नाची जी observation आहिती जी लग्षा थेवा this is our coil this is bar magnet and when he starts moving bar magnet then this bar magnet feels repulsive force मंझे ज्यावली magnet असा coil कड़े आपन घ्यहुन जातु तो त्यावली आसे लक्षा दाल कि ही coil मैगनेट ला रिपेल कराला शुरू करतो है मंझे magnet आप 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 जात नाए त्याला पुछ करून अंता पुड़ा आनाव लागते आता मैगनेट पुड़ा जात असेल तर त्याला जो कोनी रिपेल करेल तो दुसरा मैगनेट अज पाहिजे इथा कुटा मैगनेट आइका फक्त कोईल है अपना अपने यह महीत है कि कोईल मैगनेट सार का एक्ट करू शकते का तर यह तुना था करंट पास होई लागला है अह तो नौर्थ पोल मंझे हाल नौर्थ पोल और झेंड आक्ट 하고 डिस अंड पल रिपेल्स दुस दिस मैगनेट यह चाओन सांगेतले कि रिपेल्शन होट जाला और फिर्फा जाला और यह लेंट आज जाला फिन विमू दे नौर्थ पोल अपे बार मागने तोर्स कोई थैन दे अर दिरेक्शन आजिए अदिट्स वियुट था फिर्टार्ड इनक्रेश प्रिली कंडिशन अथा या मुशन मधे फ्लक्स का जलसंगा प्ली मुशन magnetic flux increases when we move this bar magnet towards coil then the magnetic flux passing through this coil increases flux काई जला increase मंगा आपनाता असा संगुशक तो है if the magnetic flux through coil increases मंझे coil मधुन पास होना रा magnetic flux जर increase होता सेल then the direction of induced current in the coil is anti-clockwise आता ही लग्षाताल करंट ची direction कशी हस्ते है सांगना रहे एक statement व्यवसित लग्षात्यवा current coil मदे induced हले लहा anti-clockwise कदी जस्तो कदी जस्तो if the magnetic flux passing through this coil increases then the direction of induced current in the coil is in anti-clockwise direction मंझे जर flux increase होता सेल तर coil मदे current कशा induced होना रा anti-clockwise जर्च induced होना ये पहली condition जली ये लग्षात येता है okay अथा next step next step मदे खाय करना रहे आपन याचा opposite process करना रहे now we move this bar magnet away from coil आता suppose येचा जो current induced जला है त्या मूल येलवानो मिटर जरीडिंग इथा आली निडल जी हायती इकड़ काय चली deflect चली now we start moving this bar magnet away from coil आता बार magnet ला आपन ये हाँ coil पासन अवे काय करना रहे move करना रहे आता ये पहली condition काय संगते magnet ला जयावले आपन towards coil move केला then in this case this coil repels the magnet है magnet ला coil करते रिपेल करते मंजे जवल येव देतने आता जवल येव देतने याचा अर्थ काय तर magnetic flux जो increase होतो है यहाँ flux चा increase होने आला यहाँ coil मदे तयार जले आला current काय करतो है आपोज करतो है magnetic flux increase होता ना पन magnetic flux increase होता सता ना त्या increase होने आमुलेज कोयल मदे current तयार जला change होतो है ना flux मुलेज कोयल मदे current काय जला induced जला पन जयावल यहाँ current induced जला तो current आसा induced जला कि या magnetic flux ला तो आता increase हो देत नाई है आसा induce जाला है मंझे कुन्तिया direction ना anti-clockwise मंझे magnetic flux मदला हाजो change आए त्या change ला induce जालेला current जो आए तो oppose करतो है त्या flux ला increase होत नाई मंझे magnetic ला जवल यहो देत नाई है तो repel करतो है जर current clockwise जाला सता तर इकट जा पूल, south पूल आसला सता ने attract के ला सता flux आजून increase जाला सता पन current आसा चे induce होतो है कि तो flux चा change ला खाय करतो है oppose करतो है now second condition when we move this bar magnet away from coil coil पास उन बार माइनेट आवे ने ताना flux ची value काय होई लाता सांगा second condition now in the second condition होई तो काय होई लाता decrease होई आणि magnet जाओले आपन इकड़ा आसा नहला लागलो त्यावड इन ग्यलवानमीटर ची रिडिंग जाओले अबजर केला चाओले आसा दिसला दिस ग्यलवानमीटर शोज deflection इन अपोजिट डायरेक्शन मनज़ा ता ग्यलवानमीटर जाओपोजिट जाले याचा अर्त काय करंच डायरेक्शन चेंज आली करंच डायरेक्शन काय जाली चेंज आली अता करंच डायरेक्शन चेंज का जाली तर magnetic flux आता काय होतोई decrease होतोई magnetic flux starts decreasing आणि जासा magnetic flux decrease होतोई कोईल पासोन अवे नेत जातो त्यावड यास अबज़र कराला मिलाला कि ही कोईल आता magnet अवे जाताना याला attract करते मगाशी magnet जावल आंताना कोईल मैगनेटला काय करत होती रिपेल करत होती पर आता त्यास magnet जावड आपन अवे नेला शुरू केला त्यावड या कोईल चावड बिहेवियर चेंज हला कि कोईल आता त्या magnet अट्रैट मझे कोईल आपन जावड आस magnet अवे नेत तो त्यावड आवड मझे मैगनेटला कोंतरी पाति में आट्रैट करते अता आट्रैक्शन हाषी रिपेल थे एकाद्या पलला नॉर्थ पलला नॉर्थ पलला रिपेल करता 올 North पलला साउ् पल्ल काय करता आट्रैट करता अनि अवे पह्तरु करता वilt फेनलार ड स्टित काहल त्याक्शम सक्षओए इंदी क्वाइल इज नाव इन क्लॉक्वाइज डायरेक्शन आता ह्या क्वाइल मदे इंड्यू जलेला जो क्रंट होता that current will be in clockwise direction मन्जे आता current ची direction चेंज जाली आगोदर जो anti-clockwise current यामोदे flow होता तो current आता कसा जाला clockwise current जाला आणि आता clockwise current मन्जे काए तो हाँ coil मदे आता current ची direction काए जाले clockwise जाले ओके आता इता current ची direction clockwise असेल तो मग हाँ जो face है coil चा front face तो कौन ता poles आगाए ठोई नाओ here तो direction of magnetic field is now inward current ची direction काए एकड़ करली फिंगर thumb shows the direction of induced magnetic field and here the induced magnetic field is in inward direction magnetic field ची direction काए आता inward आणि हे similar ची यासला direction बगा current ची आशे है ना इकड़ so now the front face of this coil acts as a south pole मन्जा ता इता front face है तो कौन ता pole तायर जाला south pole तायर जाला and when we move this magnet away from the coil the south pole of this coil attracts the north pole of bar magnet bar magnet चा north pole ला coil चा south pole काए करतो आता attract करतो है मन्जे दोन condition मजे अधा अधी लक्षा ठेवा flux काए होतो है flux passing through coil decreases flux decrease होता स्ताना coil मदे इंडियू जालेला current जो है तो कसा याता clockwise है या दोन वर्ड मदून फक्त direction लक्षा ठेवा बस होईल मन्जे current कसा आसतो if magnetic flux passing through coil increases मन्जे क्वाल मदून पासवनारा magnetic flux जर increase होता सेल माँ तो कुटल्या ही कारना न होता सेल then the direction of induced current in the coil is anticlockwise flux increase होता सेल तर क्वाल मदे तयार जालेला current हा anticlockwise जासतो and if the magnetic flux passing through coil decreases coil मदून पासवनारा flux काय होता सेल decrease होता सेल then the current induced in the coil is in clockwise direction मन्जे हाँ क्वाल मदे induced हालेला current जो है तो कसा है clockwise है तो मला कि clockwise आने anticlockwise current आहे थे काशा औरूर कडाल तर याची एक simple method आहे जी आत्तामी इता सांगे इतली मन्जे method मन्जे का है इता तर simple condition है बगा ताहे वीवसित लक्षा ठीवा पर सांगतों में है आपली कोईल है हापला magnet है ओके नौ इन फर्स्ट केस वी मूव दिस बार magnet टूवर्ड्स कोईल मैगनेटला आपन कोईल कडे काई किला मूव किला या प्रोसेस मदे काई observations होती तर मैगनेट कोईल कडे जावल्यापन मूव किला त्या वेड़ी है कोईलन मैगनेटला रिपेल किला कोईलन मैगनेटला काई किला रिपेल कराला सुरू किला आता कोईलन मैगनेटला रिपेल काई किला करन मैगनेट चा मोशन मूलो कोईल मदे करंट इंडियू जला कोईल जला मुला कोईल स्वाताम मागनेट तायर जली मुझे कोईल acts as a magnetic dipole कोईला पोल स्थायर जली अनी कोईलचा इकर्चा फेस्ट पोलाय तो नौर्थ पोल तायर जलाने त्या मुला हा नौर्थ पोला कायकर तोई attract sorry repel करते पहली condition here magnetic flux increases magnetic flux काई जला निजर कोईल जा इकर्चा फेस्ट नौर्थ पोल स्थायर कोईल तो तोस असला पाई जे and second condition either flux in increase of the current anti-glockwise in second condition when we move this bar magnet away from coil when we started moving this bar magnet then we feel that this coil attracts the magnet at the magashi ja magnet la hi coil repel करती त्यास magnet la tha moh karthana hi coil काय करते attract ka the coil मला करण जो magashi magashi flonar current joe kaya होता anti clockwise होता तोच करण्ट आता काय जला क्लॉक्वाइज जला मन्जाता है क्रण्ची direction काय जली चेंज हली और क्लॉक्वाइज जला मला ता magashi ya coil जो pole आई एकड़ तो कोंता होता north pole तोच पोल करण्ची direction आपोजी जले आमनों एकड़ जला पोल आता south pole सारकायक्वाइक्वाइज होतो and now this south pole of this coil attracts the north pole of this bar magnet आला आत्रयाट करतो मन्जेज flux decrease होतास ताना coil मदे इंड्यूज हलेला क्रण्ची जो आए तो कसा है clockwise है मा करण्ची direction लक्षा ठेवना सोपा है करण्ची direction statement वर उन लक्षा ठेवना उगड़े पन मिया आकता संगेतला तसल करण्ची direction लक्षा ठेवाईला सोपी आहे मिजे कही explain केले त्या उरून statement ला थोड़ा तुमी understanding करूँ या बगा the direction of induced current in a coil, coil मदे induced हलेला current, is a search that, अशियास ते कि the magnetic field produced by the induced current मझे coil मदे जो current तयार जाला था, induced हलेला नकुना मुला, magnet चा मुशन मुला, त्या current मुला जी magnetic field produced होते by induced current, apposes the change in magnetic flux, magnetic flux चा चा चेंजला, हा induced current काय करतो नहीं आपोज करतो मझे magnetic flux increase होता सेल, तर coil मदे तयार जाला current जो आहे, तो current हा magnetic flux चा चा चेंजला, आपोज करतो, anticlockwise तयार होतो आणि जया ओड़ी, magnet ला आपन coil पासोन अवे घ्योन जाईल, त्यार चेंजला, magnetic flux decrease होतो है, तर मही coil आता flux ला decrease होतो है, मंझे काय करते, तर magnet ला attract करते, त्या flux ला magnet अवे जातना है, magnet ला अवे जाओ देतना है, कोईल अचा हरत काय जला, तर ही coil त्या त्या magnet ला attract करते, मंझे ज़ फ्लक्स ला कमी हो देत नहीं, आणि फ्लक्स इंक्रीज होता स्ता ना, त्या फ्लक्स ला increase ही हो देत नहीं, मंझे फ्लक्स चा चेंज ला, कोईल मदे तयार होना रा करंट हा नहीमी आपोज करतो, ओके, direction of current, direction of induced current in a coil is such that the magnetic field produced by induced current, apposes the change in magnetic flux, आपोजेश दी चेंज इन magnetic flux आरत कला अट्रेट करना क्यवा काय करना, रिपेल करना, attract मंझे जवल यताना रिपेल करते, आणि लाम यताना अट्रेट करते, मंझे चेंज ला, magnetic flux ला, increase आई हो यतना कोईल, आणि decrease आई हो यतना, increase हो यतना, increase हो यतना क्या कमे कर चार्य करते, आणि decrease हो यतना, आसा स्वाधा सा current काय करते हैं त्यामधे? Induze करते हैं आई मनें इतता समाटले ऊटालोब का Apposes the change in magnetic flux that induces the current याज flux मुळो जो तो current काय सलेलै? Induze सलेलै याला short मधी असा ही याज statement ला लिला जाते The direction of induced current in a coil is such that it opposes the change that produces it मन्जे जा change मुळो magnetic flux मरला change मुला हा current induced जहला है त्या change ला हा current आसा आस तो current मजया current direction आशी आसते कि त्या change ला काई करते है नहीं आपोज करते है यह लक्षा थालो पाहिजे आता यहां तुन स्टेटमेंट तर ईजी आ है फक्त ते अंडर्स्टेंडिंग जहला पाहिजे कि ते आपोज हावड होगे रहे का यूज केला है परत दा संगतु है करना स्टेटमेंट थोड़ा confusing वाटता है त्या साथी भी परत संगतु है direction of induced current coil मदे induced हलेला करन्ट ची direction in a coil is such that magnetic field produced by induced current मजे कोईल मदून पास होताना magnetic flux change हला मनून current induced हला अन्था induced current नो स्टाची magnetic field तायार के लिए पन थी अशी field तायार के लिए current apposes the change in magnetic flux मजे कोईल ची magnetic field आता magnetic flux चा चैनला काय करते आपोज करते मजे बार मैंनेट ता नौर्थ पोल असेल तर कोईल सा अपन नौर्थ पोल स्टायार होतो आनि नौर्थ नौर्थ मोल अट्रैक्शन होना ना रिपलेशन होई आनि ताच्य आपोजित second condition ला या टाइप मदे करण ची डाइरेक्शन आपन आइडेंटिफाई करू शोकतो है मंजे करण ची डाइरेक्शन आइडेंटिफाई करनो खुब सोपा है तुमच्या लक्षा ताला सेल जर magnetic flux increase होता सेल तर करण ची डाइरेक्शन एंटिक्लोक्वाइस और इप दी induced EMF inner coil E equal to d5 by dt कुंता ला है हा इस आवर फारेज ला हा कुटला ला है अपला फारेज ला अता मी magnitude सांगत हो तो बट हीर negative sign always used E equal to minus d5 by dt and this is our lens law हा अपला काया है actual मदे lens law अपला काया है अच्छल मदे lens law अपला इस negative sign is given here negative sign इथा का दिला सेलमा तो माला जर कुटला ही textbook बगा प्रत्यक टेक्सों मदे इथा negative sign दिले ना इतर मही असल हिला जात एकुवल अता याचा मीनिंग तुमाला महीत है अपन आत्ता परियं तासास फॉर्मला लेला है करन फाड़ेज लों मदे फक्त magnitude कीती आसते है संगित ले sign च महीत नहुत है direction ओगरे कही महीत नहुती but now the direction of induced EMF क्यों हा current ही अपलेला महीत जाले आने त्या मुला अपने अपने negative sign दिला का sign दिला तर हाजो magnetic flux मादला change आए d5ydt मंजे काई rate of change of magnetic flux या flux ला हाँ induce जलेला EMF हाने मी अपोज करतो मंजे coil मदे आसा करण त्यार होतो कि त्या magnetic flux चा चेंज ला तो हीमी apposer करतो flux वाडवत तर कोईल वाडव्रु देतना है त्याला आणि flux कम ही हो त 이번 boiling Tam त्या प्लक्स हले ना कम ही हो देतना है मंजेतं या कोईल मदे इंडियू जालेला जो current counterpart ा है current analy जाला मंजेज EMF इंडियू जाला कायल मदे अनि मग हाँ करंट क्योंवा EMF जो इंडियू जाला कायल मदे तो इक करंट क्योंवा EMF हाँ नहीमी आसाच इंडियूस होतो कि तो जाला मंगनेटिक फ्लक्चा चेंज ला आपोज करतो एंड दासवाई वी यूज फियर निगेटिव साइन इता वर्ट जे यूज के लाए करंट आपोजेश दी चेंज इन मैंगनेटिक फ्लक्स बंजे इंडियूस करंट जो आए तो नहीमी मैंगनेटिक फ्लक्चा चेंज लगार तो आपोज करतो एंड था वी यूज ही र एन निगेटिव साइन लक्षा ताल निगीटिव पंठ च्ख्यतों मैंगनेटिव फैंडड करेच यह असल तर निगेटिव साइन घर नहीं आपन पर निगेटिव साइन देल दाता ट्यास रिजन हे आहे उके रहाम चा सेंटर कंसिदर कुरूया this is our coil and a bar magnet now we consider here a bar magnet now this is our bar magnet north pole south pole okay अता इकड़ नौर्थ असेल तरज ही condition south pole के लागी बरोबर opposite होता लक्षा ठीवा थे थोड़ा लक्षा ताल पाई जाबला now here when we drop this bar magnet in this direction या direction आपन bar magnet ला काई केला drop केला याचा हर्त काई शुरूवा दिला बार magnet असा इकड़ येल मंजे towards coil motion जाले ना याची ही motion towards coil motion असेल तर या coil मदे जो current तयार होतो current कसा तयार होतो anti-clockwise like this current induces in the coil like this and now the face of this coil acts as a north pole या coil चा हाँ face जो है वरचा face जो है तो कशा सरका act होतो north pole सरका act coil ची स्वताची magnetic field ही तयार होते अधा या lines मंजे कुनाचा lines तर magnetic field चा कुनाची magnetic field ही magnetic field कुनाची बार magnet ची और ही magnetic field आई ती कुनाची आता coil ची करूं कोईल मदे current इंडियो जालागी कोईल स्वताची magnetic field तयार करते याता magnetic field ची direction कशियास ते north pole अशेल तर outward मही आउटवर वरती यालो so this is the direction of magnetic field अनि मही या नौर्थ पोल मदे या नौर्थ पोल मदे काया होते रिपल्शन हो तो मही काया होली संगा jskal系 चीन स्वत घ्रावट जाहे रिपल करते या माइट ईता नौर्थ या नौर्थ फोलस यायों मदे माइट मैडियो फेर्स पासा Israeli a coil increases, पहल्या condition मदे magnetic flux coil मदुन पास होना रा काय होतु है, increase होतु है, okay, magnet इथुनी तहील, and now it passes through this coil, या coil मदुन काय होईल तो अशा, पास होईल, now when it comes at this position, आप या position लाला रानतर, magnet तर तोचे, means, here okay, sorry, इथा opposite जला, this will be south pole, and this will be north pole, so here, this will be south pole, and this is north pole, now this is our coil, this is our बाहर magnet, and now this pole is south pole, आता लक्षा ठीवा, coil कडे असलेल, magnet जो towards coil pole आहे, now this pole is not north pole, it is now south pole, and now in this case, here magnet is moving away from coil, आप ला महिने तहे, magnet जर coil पासुन आवे जात असल, then this coil attracts the magnet, है, coil तहा मैणेट्ला काई करते है, attract, but here, pole is south, या बाहर मैणेट्चा पूल कंता है, आता साथ है, आप ला attract क्राई चा इलतर, क्वाएल्चा downward pole, हाज भो बाढवर्चा पूल है, bottom जो आप लाए, तो कंता है लापाई जोता, शोड भी नॉर्थ पोल अगोदर वरुन याता नहीता वर्थी पोल कॉनता ता या जालता सौथ पोल and now here the current in the coil reverses its direction coil मदून पासो नादा current ची डारेक्शन अता काय जाली रिवर्ज जाली कदी magnet इथुन इता याई परेंता वर्चा आप जो फेसे हाजो अपर फेसे कोईल चा तो नॉर्थ पोल होता but now fan magnet passes through this coil and now it is moving away from the coil the direction इथुन खाली आला नंतर magnet रसाता खाली जाईल तस कोईल मदून पासो नादा current ची डारेक्शन उल्टी जाली अपोजीट जाली and now the direction of the current through this coil is now clockwise आता direction कशी जाली clockwise जाली so upper face of coil acts as a south pole clockwise जाली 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 मंझे magnetic field ची डारेक्शन आता change जाली आता magnetic field ची डारेक्शन कशे downward है coil ची magnetic field संतो इम्ही magnetic field direction कशे आली आता downward upward नहीं है ता okay now the direction of magnetic field is downward आनि downward याचा रता magnetic field चा लाइन south pole मदून इंटर होना north pole मदून बहाय रेना so upper face of the coil acts as a south pole and lower face of the coil acts as a north pole मंझे ता coil चा downward pole जो आहे तो north pole है upward है तो south है okay आनि downward north है यान नौर्थ पोल या south pole ला काय करतो attract करतो like this मंझे magnet यातुन जाताना वरून खाली याताना ताला repulsion हुद आनि यातुन आत्मदून आवे जाताना आत्रेक्शन तो मंझे रूल तो चाहिला आता यामदे मग चेंजेश जर कोशन मदे अस्तील तरते कसा यूज कराईचा है थोड़ा लक्षा ठिवा भाजे इता तुम्हे लाकी नौर्थ पोल साउथ पोल यामदे थोड़ा कन्फुजन वाटते आत्रेक्शन साउथ पोल यामदे थोड़ा कशी कही चिमा बार मागनेट मोशन मदे अस्ता ना प्रते कोड़ी नौर्थ पोल यामदे थोड़ा से लासा नाही तो इस आवर कोईल या कंडिशन है अपली ही इनिशल कंडिशन दिल्ली में सपोस एंट अधा इनिशल कंडिशन अपन आशे घिवा हा साउथ पोल याम नौर्थ पोल यामगा अशे हा नौर्थ होता अथा कायो भीली संगा वेन वी मुव दिस बार मागनेट तूवर्स कोईल अथा बार मागनेट ला आपन तूवर्स कोईल काई केला मोशन मदे आनला Magnetic Flux Increases Flux increase होता अथाल तर import direction अशे अशे हा से म diaphragm Anti-clock-wise अशे मعتला Direction कशे अशे Anti-clock-wise पन-थी कदी ऐव धी नॉर्थ पोल आप बार मगनेट इस representing अबार मागनेट चा नॉर्थ पोल याटे हonie अशेल तर अस थी direction कशा त dobr मागनेट याच्चे अशे and now the current induced in the coil is now in clockwise direction आता इथा current जो induced जला, तो current कासा induced जला clockwise direction न current induced जला and clockwise direction न current जर induced जला मंझे this coil में आशी प्लेस करतो है सरवर प्लेस केली, ही आशी coil है, यहला आशी प्लेस केला आता current induced current in this coil is clockwise मंझे magnet ला आशा जवडानल कि याचा current जो आए तो कासा induced जला clockwise, आता clockwise current induced जला याचा आरत, इफ्रंट फेस acts as a south pole हाँ pole कोनता जला आता, south pole जला बरोबर लग्षा केते, this pole acts as a south pole so, this face acts as a south pole and this south pole repels this magnet मंझे magnet ला repulsion होता है मंझे हा current आशा induced जला कि magnetic flux जो आता इंक्रीज होतो है तो काई होईल, त्याला induce जला current जो आये तो आपोच करेल मंझे हाँ sentence मदला जे word आयेते इथा true होते, फेरीपाय होतो है हाला याचा आरत, लक्षा ताला काई change जला यामदे मंगा शे north pole move होता न anti-clockwise current आता south pole उल्टा केला clockwise current जला लक्षा ते ते आनि मं यह चा आपोजेट when we move this bar magnet away from coil आता याला जर अवे नहिला तर काई होईल सांगा? when we move this bar magnet away from coil flux starts decreasing flux काई होईला ता? decrease होईल आनि flux decrease होता सेल तर magnetic ही ता induce हाला current हाँ आसा induce होतो कि तो induce हाला current magnetic flux चा decrease होने आला काई करूतो आपोज करतो होंजे magnet ला attract करतो आता south pole ला attract कराया जासेल तर now the induced current in the coil is now anticlockwise direction आता current जो हाई तो induced हाले ला कसा धाला? anticlockwise and that's why this pole acts as a north pole and this north pole attracts this bar magnet second condition मांजे बरो बरो उल्टा धाला ही ता याचा हारत हे depend आहे bar magnet चा कुंता pole towards coil क्यों away from coil move होतो है, आपन जे explain केले कुछले condition ला कड़ाला? आपन एक्स्प्लेन केले bar magnet चा north pole towards coil आने away from coil या condition ला, त्या चावरुण ठरवले flux increase होतो है, flux decrease होतो है या conditions व्यवस्थित apply करता आला पाईजे या conditions लक्षात आला याचा आपने ला numerical solve करता नहीं यूज कराईजा है